इस न्यूज़ के प्रायोजक हैं Servostep power private limited, Servostep for strong tomorrow और Ayaz perfumes।
To face news हमारे साथ चौधरी रियासत अली साहब मौजूद हैं, जो कि प्रमुख समाज से भी हैं, कांग्रेस से के पुराने लीडर हैं। गाजीपुर मुर्गा मंडी जो दिल्ली सरकार की, उसके आप चेयरमैन भी रह चुके हैं। संगठन में भी बहुत सारी जिम्मेदारियां रही हैं और कांग्रेस से इनका बड़ा पुराना ताल्लुक है। इसके अलावा यूपी में भी बहुत सारी जगहों पर इनकी दखल रहती है, राजनीति में दखल रहती है। और आज जो है ये कुलदीप कुमार जो यहाँ के ईस्ट दिल्ली से चुनाव लड़ रहे हैं, इंडिया गठबंधन के कैंडिडेट हैं, उनके लिए आज यहाँ पर एक सभा की गई थी बिहाली में, तो उसमें भी इनकी काफ़ी भागीदारी रही है। इन्हीं सब थोड़े से सवालों को लेके जवाब के लिए इनके साथ मौजूद हैं हम। चौधरी साहब, आपका स्वागत है। सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगा कि कुलदीप कुमार जी के चुनाव के बारे में आपकी क्या राय है, किस क्या क्या मार्जिन रहेगा उनका हार जीत का, किस तरह के आप किस जो इस इलेक्शन किस एंगल से देखते हैं आप?
पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ FaceNews का और डॉक्टर मुश्ताक अंसारी जी का कि जो आपने मुझे इस लायक समझा समाज में। कुलदीप कुमार मोनू एक अच्छी शख्सियत हैं, क्योंकि उन्होंने जब एमसीडी का चुनाव लड़ा बहुत अच्छे मार्जिन से जीता, उसके बाद उन्होंने विधायक का चुनाव लड़ा वो भी अच्छे मार्जिन से जीता और काम कर रहे हैं। जब काम कर रहे हैं तभी लगातार उनको जीत मिलती आ रही है। और अब उनका अच्छा और ये रहेगा क्योंकि जो गठबंधन हुआ है पूरे हिंदुस्तान में, कांग्रेस का, आम आदमी पार्टी का और महागठबंधन है ये, उस महागठबंधन में इनको और बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि जिस तरह से कांग्रेस मिलजुल करके काम कर रही है हर जगह पे, हर सीट पे, उसी तरह से यहाँ पर भी पूर्वी दिल्ली में मोनू कुमार जी के लिए कांग्रेसी बढ़ चढ़ कर काम कर रहे हैं, चाहे वो लक्ष्मी नगर हो, चाहे वो ओखला हो, कृष्णा नगर हो, पटपड़गंज हो, हर जगह लगे हुए हैं। और ये जो एक कम्युनिटी ख़ास जो मानी जाती है मुस्लिम, ये पूरा समाज वोट दे रहा है। ये कहीं भी गठबंधन से हटकर नहीं है, गठबंधन को पूरा वोट, एक एक वोट चुन चुन के जा रहा है।
नहीं, अगर जो बात करें जैसे समाज में मैसेज है कि इस बार 400 पार बीजेपी का नारा है, इस बारे में क्या कहना चाहेंगे?
400 पार के बारे में तो ये कहना चाहता हूँ, एक मिसाल बता रहा हूँ मैं आपको। प्लास्टिक की कुर्सी बेचते फिरते हैं साइकिल के ऊपर, वो 400 कहते हैं, 400 पार कहते हैं, 401, 402, 420 कुर्सी की, लेकिन देते कितने वो 135 और 160 के बीच में। वही रेशियो इनका भी रहेगा।
बीजेपी को जैसे फ़ायदा होता है उसमें वोट विभाजित होने का, तो इस बार भी तो जैसे कैंडिडेट बहुत सारे खड़े हैं, कुलदीप कुमार की अगर सीट पर लें तो बहुत सारे कैंडिडेट खड़े हैं और भी कई पार्टियों के, तो इस बारे में क्या कहना है?
आपने देखा होगा जहाँ जहाँ भी कैंडिडेट ज़्यादा खड़े हों या कम खड़े हों, मन बनाया हुआ है मुस्लिम समाज ने और छोटी जो जाति के जो भी लोग हैं, शेड्यूल कास्ट में हों, एसटी हों, एसएसटी हों, उन सब ने बनाया हुआ है कि इस बार जो है बीजेपी को हटाना है और गठबंधन को जिताना है।
गठबंधन की जीत होगी, सोलह ने जीत होगी। और ये बौखलाए फिर रहे हैं बीजेपी के पास। इस वक्त ना तो कोई विकास का कार्य उनका नज़र आ रहा है और ना ही जो पहले ये एक बांट रहे थे समाज को, वो समाज भी नहीं बट रहा अब इनसे। अब तो समाज ने एक ही धुन है, गठबंधन गठबंधन गठबंधन।
दिल्ली में क्या मानते हैं आप, कितनी सीटों पे आप जो है गठबंधन जीतेगा?
देखिए, दिल्ली में अभी तो हालात ऐसे हो रहे हैं कि सातों सीट जीतेंगे हम। क्यों जीतेंगे? क्योंकि इन लोगों की बौखलाहट बता रही है। चाहे आप उत्तर पूर्वी दिल्ली में चले जाएं, पूर्वी दिल्ली में चले जाएं, शहर में चांदनी चौक में चले जाएं, आउटर दिल्ली में चले जाएं, सारी जगह जो है गठबंधन ही का नारा है। क्यों? जिस तरह से कांग्रेस ने पंद्रह साल काम किया था, उसके बाद केजरीवाल ने काम किया है और इन दोनों का जो गठबंधन हुआ है तो बीजेपी दिल्ली के अंदर बुरी तरह से बौखलाई हुई है।
जो केजरीवाल जी को जो छोड़ दिया गया आनन फानन में जेल से बाहर, इसका भी क्या कोई फ़ायदा आपको लगता है कि चुनाव पर पड़ेगा?
देखिए, ये तो राजनीति है, आते रहते जाते रहते, इससे कोई फ़र्क पड़े ना पड़े, लेकिन इस चीज़ से फ़र्क पड़ेगा कि जिस तरह से इन्होंने ईडी को पीछे लगाया, इनकम टैक्स को इन्होंने पीछे लगाया, लोगों को हरेसमेंट किया, ये पूरी जनता अब समझ गई है। ये बेनकाब हो गए हैं, कहना इनके पास झूठ का पुलंदा है, झूठ के अलावा कुछ नहीं है। इसीलिए मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि बीजेपी बौखलाई हुई है, बीजेपी की हार निश्चित है, निश्चित है, निश्चित है।
चलिए, ये थे हमारे साथ चौधरी रियासत अली साहब। ये कह रहे हैं गठबंधन जो महागठबंधन बना है उसकी विजय होगी, पूरे देश में गठबंधन की हवा है। और जो बीजेपी जो पिछले दस साल से सत्ता में थी, उन्होंने उनसे लोग परेशान हैं और आने वाली चार तारीख को रिजल्ट क्या निकलेगा ये तो वक्त ही बताएगा। इसी अपडेट के साथ देखते रहिए face News.